Good morning class. सो आइए देखिए, आज का हमारा टॉपिक है electromagnetic radiation EMR। हाँ, ये क्या होता है, कैसे इसके साथ डील करना पड़ता है, उसके लिए मैक्सवेल ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए और जेम्स मैक्सवेल ने हमें एक चीज़ बताई। उन्होंने कहा अगर कोई भी इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल है, कोई भी हो, अगर वो इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल है, जब वो मूव करता है कौन सा मोशन शो करता है, एक्सेलरेटेड मोशन। तो उस केस में उससे दो टाइप के रेडिएशंस जनरेट होती हैं, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि उससे दो टाइप की फील्ड जनरेट होती है। कौन कौन सी? इलेक्ट्रिकल फील्ड, ये तो सबको पता है क्योंकि वो इलेक्ट्रिकली चार्ज है तो वो इलेक्ट्रिकल फील्ड क्रिएट कर रहा होगा। साथ में ही आपने 10th में इतना पढ़ रखा होगा कि जो भी इलेक्ट्रिकल फील्ड होता है वो मैग्नेटिक फील्ड भी जनरेट करता है, और इलेक्ट्रिकल फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के क्या होते हैं? हाँ, वेरी गुड, पता था ना, that is they are perpendicular to each other. हाँ, वो एक दूसरे से हमेशा 90 डिग्री पे होते हैं। क्लियर है? चलिए, तो क्या होगा जब कोई भी एक चार्ज पार्टिकल है, मान लीजिए मेरा एक इलेक्ट्रॉन ही है, ये मूव कर रहा है, ठीक है, जब ये आगे जा रहा है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन है तो इसके ऊपर चार्ज है, अगर चार्ज है तो इससे मैक्सवेल का कहना है कि इससे दो टाइप की फील्ड जनरेट होगी। पहला इलेक्ट्रिकल फील्ड और दूसरा, हाँ बहुत अच्छे, that is magnetic field. दो टाइप की फील्ड्स जनरेट होंगी। और जैसा आपने 10th में सीख रखा है, नहीं भी सीखे तो अभी हम बता रहे हैं, आप ध्यान रखेंगे। फिजिक्स में आगे आपको और डिटेल्स में इसको समझाया जाता है, लेकिन तब तक जब तक फिजिक्स में नहीं पढ़ाया जाता है कुछ तो जानते रहिए। इलेक्ट्रिकल फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के जो कंपोनेंट होंगे, हाँ, जो हम ग्राफ में दिखाएंगे डायग्राम में, वो क्या होते हैं, वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। They are always perpendicular to each other. यानी कि आप मान लीजिए ये एक प्लेन है, प्लेन का मतलब एक्स एक्सिस है और वाई एक्सिस है, तो उस केस में इलेक्ट्रिकल फील्ड इसके परपेंडिकुलर होगा और मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिकल फील्ड के भी परपेंडिकुलर होगा। हाँ, तीसरी इंपॉर्टेंट चीज जो अब आपको सीख लेनी चाहिए वो ये है कि अब तक आपने सिर्फ दो एक्सिस पढ़ा है, एक पढ़ा आपने एक्स एक्सिस हॉरिजॉन्टल एक्सिस, दूसरा आपने पढ़ा Y axis that is vertical axis. जो मैथ्स के बच्चे हैं वो आगे चल के कॉम्प्लेक्स नंबर का एक चैप्टर पढ़ेंगे, वहाँ पे वो डिटेल्स में मैथ्स में सीखते हैं कि इमेजिनरी एक्सिस क्या होती है। लेकिन जो बायोलॉजी के बच्चे हैं उनको तो हमें ही बताना पड़ेगा ना, और जब तक आप लोग अभी नहीं पढ़ते हैं मैथ्स में तब तक ये जानते रहे कि एक्चुअली तीन एक्सिस एग्जिस्ट करती हैं।
हाँ, हॉरिजॉन्टल एक्स, वर्टिकल वाई, और तीसरी एक्सिस होती है हमारी इमेजिनरी एक्सिस, जिसको हम बोलते हैं जेड एक्सिस, जो कि इस डायरेक्शन में हमें दिखाई जाती है। एक्चुअली आपको यहाँ से देख के तो फील नहीं होगा, आप ऐसे समझ लीजिए मेरे पास, हाँ ठीक है, शायद आपको दिखाने में हम कामयाब हो जाए। ये देखिए, ये आपका एक्स एक्सिस, ये आपका वाई एक्सिस, ये तो आपको पता ही है कि हाँ सर इसमें नया क्या है। अब देखिए ये जो है जेड एक्सिस, वो क्या है, इसके परपेंडिकुलर, ध्यान से देखिए, हाँ ये इसके साथ अभी भी 90 डिग्री बना रहा है और ये इसके साथ भी अभी भी 90 डिग्री ही बना रहा है, बस आपको दिखेगा नहीं क्योंकि ये एक्सिस कहाँ है, इसके पीछे, प्लेन के पीछे। ये जो एक्सिस आपको दिखाई जा रही है एक्चुअली ये बाहर की तरफ आपको दिख रही है, लेकिन ये बाहर नहीं है। ये एक्सिस के पॉइंट कहाँ है, अंदर से बाहर आता हुआ, या फिर आप इस जेड एक्सिस को आप ऐसे भी दिखा सकते हैं। अब देखिए, अब शायद एक मिनट, अब शायद सॉरी, हाँ अब आपको थोड़ा अच्छा दिखेगा, दिख रहा है एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस अभी भी 90 डिग्री पे है। जो जेड एक्सिस है वो कहाँ रखा गया है, यहाँ पर। ये देखिए, ये और ये, अगर आप इन दोनों के बीच का एंगल देखेंगे तो अभी भी परपेंडिकुलर है, इन दोनों के बीच का एंगल देखेंगे तो भी परपेंडिकुलर है। और एक्चुअली ये ऐसे नहीं है, हाँ अगर आप एकदम ध्यान से देखिए एक्चुअल डायग्राम, तो वो एक्स और वाई भी ऐसा होता है। हाँ, वाई के ऊपर वाला पार्ट और नीचे वाला पार्ट पॉजिटिव और इसके नीचे नेगेटिव, इसको बढ़ा देंगे तो नीचे नेगेटिव आ जाएगा, इसी तरह इसका बढ़ाएंगे तो नेगेटिव आ जाएगा। तो ये देखिए जो ये दिख रहा है इसका भी तो बढ़ेगा, हाँ तो ये देखिए एक्चुअली अब ये हमारा रियल सीन, एक्स एक्सिस का नेगेटिव पार्ट, एक्स एक्सिस का पॉजिटिव पार्ट, वाई एक्सिस का पॉजिटिव पार्ट, वाई एक्सिस का नेगेटिव पार्ट। ये जो हमारा है जेड एक्सिस, वो क्या कर रहा है, वो इसके बीच से निकलेगा। अब हम इसके बीच से निकाल तो सकते नहीं है, बट हाँ आप मान के चलिए ये क्या हो रहा है, ये बीच से निकल के आ रहा है, यानी कि इससे कुछ हिस्सा पीछे है प्लेन के। ये हमारा प्लेन हो गया एक्स वाई प्लेन, इस प्लेन के पीछे होगा और कुछ हिस्सा उस प्लेन के ठीक आगे होगा, जैसे ये आपको दिखाया जा रहा है। ये हिस्सा आपको दिखाया जा रहा है कि प्लेन से बाहर की ओर आ रहा है, जबकि ये हिस्सा इसी एक्सिस का पीछे वाला हिस्सा है जो कि कहाँ है, प्लेन के अंदर दिखाया जा रहा है। क्लियर है? हाँ, ये होना ही पड़ेगा आपको। यानी कि अब आप मान के चलेंगे कि टोटल कितने एक्सिस एग्जिस्ट करेंगे, तीन। कौन कौन सी, एक्स, वाई एंड जेड।
हाँ, तो हम क्या बात कर रहे थे कि जब कोई भी चार्ज पार्टिकल, मान लीजिए मेरे पास एक चार्ज पार्टिकल Q है, जब वो मूव करता है तो एक्सेलरेटेड मोशन शो कर रहा होगा, और उस केस में इससे दो मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिकल फील्ड जनरेट होती हैं। दो मैग्नेटिक फील्ड का मतलब ऐसा नहीं है कि दो मैग्नेटिक फील्ड हो गए, नहीं, एक मैग्नेटिक फील्ड और दूसरा इलेक्ट्रिकल फील्ड जनरेट होती हैं। अब ये दोनों ही फील्ड जो जनरेट हो रही हैं ये मूव करती हैं, they move in the form of waves. वो किस फॉर्म में मूव करती हैं? वेव के फॉर्म में। हाँ, और ये जो वेव बन रही हैं इन्हीं वेव्स को हम क्या बोलते हैं? EMR, electromagnetic waves या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस। इन्हीं वेव्स को रेडिएशन भी कहा जाता है। तो एक्चुअली क्या हो रहा है, जब कोई भी चार्ज पार्टिकल चलता है तो मैक्सवेल ने कहा कि वो एक्सेलरेटेड मोशन शो करेगा। अगर वो एक्सेलरेटेड मोशन शो कर रहा है तो उस केस में उस पर दो फील्ड जनरेट हो रही होंगी, इलेक्ट्रिकल फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज उसने ये भी कहा, ये जो फील्ड हैं वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, क्लियर है। और इनको मूव करने के लिए कौन सा नेचर फॉलो करते हैं? They follow wave nature. वो वेव के फॉर्म में मूव करते हैं और इन्हीं वेव्स को हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस कहते हैं। एक्चुअली ये क्या होता है, क्लियर हुआ आपको? आइए नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं। अब मान लीजिए मेरा ये एक्स वाई प्लेन है, ठीक है, ये है मेरा एक्स एक्सिस, ये है मेरा वाई एक्सिस। अब कोई भी चार्ज पार्टिकल के लिए मुझे दो कंपोनेंट बनाने पड़ेंगे, कंफर्म है ना? तो आइए देखिए, मैंने मेरा पहला कंपोनेंट मान लीजिए मैंने ब्लू पेन से बनाया, ये मान लेते मेरा ये कौन सा कंपोनेंट है, this one is electrical component. आप इसको इलेक्ट्रिकल मान लीजिए, मैग्नेटिक मान लीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कोई एक ही मानेंगे। लेकिन ऐसे ही आगे बढ़ रहा होगा ये कंपोनेंट, फिर ये ऊपर जाएगा नीचे आएगा, क्लियर है। अब असली मुश्किल अब आएगी, एक्चुअली ये कैसा है। अब आप ध्यान से देखेंगे ना तो शायद आपको ये पूरा बोर्ड तो नहीं दिख रहा होगा, कुछ है मेरे पास, सॉरी, देखिए मेरे पास एक नोट्स है, शायद इससे आपको कुछ काम बन जाए। ये देखा आपको, हाँ, ये है मेरी एक्स प्लेन, ये है वाई प्लेन और ये बना X Y plane. X axis और वाई एक्सिस से मिलकर एक प्लेन बना। इस प्लेन के परपेंडिकुलर कौन है? ये फील्ड कंपोनेंट बना है। अब मान लेते हैं अगर ये मेरा इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट है तो बताइए मैग्नेटिक कंपोनेंट कहाँ बनेगा, इसी पे या इसके परपेंडिकुलर? हाँ, इसके परपेंडिकुलर। अच्छा, इसके परपेंडिकुलर कौन सी एक्सिस मिलेगी? Z axis. ये एक्स, ये वाई और ये एक्चुअली ये तो ऐसा ही है, ऐसा है। हाँ, कुछ हिस्सा इसके देखिए पीछे दिख रहा होगा, कुछ आगे होगा, तो हम इसको ऐसे दिखाते हैं। ये जो जेड एक्सिस बन रही है, अब अगला कंपोनेंट इस जेड एक्सिस के परपेंडिकुलर बनाई जाएगी, यानी कि आपको देखिए दिखाया तो नहीं जा सकता बट कोशिश कर सकते हैं। देखिए जो नेक्स्ट कंपोनेंट बनेगा that will be this nature. तो देख के आपको लगेगा सब तो सर एक ही पे दिख रहा है प्लेन पे, एक्चुअली आप 3D diagrams बना ही नहीं सकते। हाँ, जब भी आप डायग्राम बनाएंगे तो 2D पे बनाना है ना प्लेन पे, तो वो 3D आपको समझाया जा सकता है, लेकिन जब भी बनाएंगे तो 2D में ही आ जाएगा। बनने के बाद तो आपको एक ही जैसा सब दिखना है। आपको कुछ आइडिया समझ में आया पहले? हाँ, बस आपको याद क्या रखना है, हम आपको ये बताते हैं, आपको इसकी पूरी चीज़ों में ध्यान क्या रखना है। आपको ये याद रखना है कोई भी electrical charge particle accelerated motion show कर रही है तो उसके दो फील्ड कंपोनेंट्स बनते हैं। ऐसा कौन बताया था? जेम्स मैक्सवेल ने। और कौन कौन से वो? इलेक्ट्रिकल फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड। फिर उन्होंने ये कहा ये जो मैग्नेटिक फील्ड्स बन रही है ये मूव करने के लिए वेव फॉर्म को सपोर्ट करती है, वेव के फॉर्म में मूव करती है, जिनको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या electromagnetic radiation कहते हैं। उसके बाद उन्होंने ये चीज़ कहा कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिकल फील्ड के कंपोनेंट हैं they are mutually perpendicular to each other, वो एक दूसरे से हमेशा 90 डिग्री पे होंगे। अब इसके साथ साथ कुछ और भी प्रॉपर्टीज उन्होंने बताई थी जो कि शायद अभी हम बताएं तो आपको समझ में ना आए। खैर अभी हम बताते हैं, आप सिर्फ सुन लीजिए, समझा तो इसके बाद हम देंगे ही। वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, स्पीड, ये सब कुछ, हाँ ये सब कुछ सेम रहेगा, चाहे वो इलेक्ट्रिकल मैग्नेटिक फील्ड कंपोनेंट हो या मैग्नेटिक फील्ड कंपोनेंट हो, दोनों के लिए वेवलेंथ की वैल्यू, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू, टाइम पीरियड की वैल्यू, स्पीड की वैल्यू सब कुछ सेम रहेगी। लेकिन चेंज क्या है दोनों फील्ड में, वो इलेक्ट्रिकल फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के 90 डिग्री पे होंगे, एकदम कंफर्म है। इसी को आपको ध्यान रखना है, रख सकते हैं। तो चलिए आपको पहले हम एक डायग्राम दिखाते हैं, फिर तो थ्योरी हम आपको लिखा ही देंगे। देखिए ये है आपकी एक्स एक्सिस, जिसको हम डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन कहेंगे। ये है हमारी वाई एक्सिस, और अच्छा इसमें वाई एक्सिस इसको कर दिया है, ये हमारा कर दिया वाई एक्सिस। तो बताइए ये कौन सी एक्सिस हो जाएगी फिर, ये जेड एक्सिस बन जाएगी।
बनेगी ना। आप किसी को भी ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। उसने ऐसे करके दिखाया, ऐसे, ये x, ये y और ये जो ऊपर की तरफ जा रहा है that is z। यानी कि हम आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं, हाँ किया जा सकता है। देखिए ध्यान से, ये कुछ ऐसी अरेंजमेंट है। अगर मेरे हैंड सारे विजिबल हैं तो ऐसी अरेंजमेंट है। ये मेरी एक्स एक्सिस, ये मेरी वाई एक्सिस। अगर आप ध्यान से इन दोनों हैंड्स को एक पास ला के जोड़े तो 90 डिग्री पे आए। और ये जो मेरा सर दिख रहा है आपको that is Z axis, यानी कि वो इसके perpendicular. This is X, this is Y, this is Z। जरूरी नहीं है आप इसको एक्स, इसको वाई, इसको जेड मान लीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि ये सब तीनों के तीनों एक्सिस एक दूसरे के क्या है, परपेंडिकुलर है। तब किसी को एक्स, किसी को वाई, किसी को जेड मानिए, किसी को फर्क नहीं पड़ता। अब ये मेरा मैग्नेटिक फील्ड कंपोनेंट है। अब फिर से वही बात, क्या सर जरूरी है कि ये हमेशा मैग्नेटिक फील्ड कंपोनेंट हो? बिल्कुल नहीं, आप इसको इलेक्ट्रिकल बोल दीजिए। देखिए ये इस परपेंडिकुलर में, यानी कि ये जो एक्स और वाई एक्सिस है ये उस पे बना हुआ है एक्स वाई प्लेन में, जबकि जब आप इस फील्ड कंपोनेंट की बात करेंगे तो ये देखिए किसके बीच में बना है, एक्स और ये वाला जेड के बीच में। यानी कि सिंपल सी बात आपको ये याद रखनी है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कंपोनेंट और magnetic field component, sorry electromagnetic नहीं, electric field component and magnetic field component दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। इनकी वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, स्पीड और एम्पलीट्यूड, ये सब क्या होते हैं अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। तब तक तो बस आप इतना समझते रहिए, ये जो कुछ भी है ये क्या होती है, सबकी सेम होती है, चाहे वो मैग्नेटिक फील्ड कंपोनेंट हो या इलेक्ट्रिकल फील्ड कंपोनेंट हो। डिफरेंस बस इतना है कि वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, but they vibrate into mutually perpendicular planes. वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर प्लेन्स में ही एग्जिस्ट करते हैं। क्लियर है? आइए चलिए, हेडिंग तो आपने डाल ही लिया होगा, थ्योरी आप नोट कर लेंगे। थ्योरी में यही चीज लिखी हुई है, according to James Maxwell, when an electrically charged particle moves under acceleration, alternating electrical and magnetic fields are produced. कोई भी चार्ज पार्टिकल जब एक्सेलरेटेड मोशन शो करता है तो उस टाइम पे उससे मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होती है, एंड they are transmitted, और वो एक दूसरे से ट्रांसमिट होती रहती है, यानी कि बाहर जाती रहेंगी। The fields are transmitted in the form of waves called electromagnetic waves या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस। वो किस फॉर्म में मूव करती हैं? They move in the form of waves, जिनको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस कहते हैं।
सही है। चलिए ये रहा एक डायग्राम, आप चाहें तो ये डायग्राम बना लें या फिर जो पीछे डायग्राम हमने आपको दिखाया वो बना लें, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब भी आप बनाएंगे 2D में तो लगभग सब एक ही जैसा दिख ही जाएगा। खैर नेक्स्ट हमारा प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं इनकी क्या प्रॉपर्टीज है? कुछ नहीं, अभी जो हमने आपको बताया वही प्रॉपर्टीज में लिखा हो गया। देखिए the oscillating electric and magnetic fields, हाँ ये कैसे मोशन शो करते हैं, ऑसिलेटरी मोशन। तो देखिए जो इलेक्ट्रिकल मैग्नेटिक फील्ड्स हैं जो कि किसके द्वारा जनरेट किए गए थे, electrically charged particles, they are perpendicular to each other. हाँ पता है, अभी इतनी देर से हम लोग यही तो सीख रहे हैं। Both are perpendicular to the direction of propagation, और दोनों ही कंपोनेंट डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन के परपेंडिकुलर होंगे। देखिए डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन क्या था हमारा, एक्स एक्सिस। एक किससे बना है, एक्स और वाई में, एक्स और वाई एक दूसरे के परपेंडिकुलर। दूसरा किसमें बना था, एक्स और जेड में, एक्स और जेड भी एक दूसरे के क्या है, परपेंडिकुलर। तो इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। चलिए सेकंड, अनलाइक साउंड वेव्स, अगर हम साउंड वेव्स की बात करें तो ये थोड़ा सा उससे अलग होते हैं। अब कैसे? साउंड वेव्स को मूव करने के लिए मीडियम की ज़रूरत होती है, यानी कि अगर ये वैक्यूम, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं इसका मतलब यहाँ पे एयर है और वो एयर क्या करती है, मेरे साउंड वेव्स को कैरी करती है। अगर ये एयर यहाँ से हटा दिया गया, यानी कि ये वैक्यूमेट कर दिया गया, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, क्या उस केस आप मुझे सुन पाएंगे? बिल्कुल नहीं। यानी कि साउंड वेव्स को ट्रेवल करने के लिए मीडियम की ज़रूरत होती है, जबकि EMR electromagnetic radiations को ट्रेवल करने के लिए कोई भी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। देखिए अनलाइक साउंड वेव्स और वाटर वेव्स, साउंड वेव्स और वाटर वेव्स को मूव करने के लिए मीडियम चाहिए, जबकि EMF do not require the medium and can move in vacuum. यहाँ पर आपको हो सकता है दिखना रहा हो, यहाँ पे इन है, कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट है, अब जब हम इतने बारे में इतने डिटेल्स पे पढ़ा हमने EMR के बारे में, तो हम थोड़ा सा वेव्स के बारे में भी पढ़ ले कि वेव्स क्या हैं। तो आइए now we are going to discuss characteristics of waves. Waves की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। पहला कैरेक्टरिस्टिक्स होता है उसका वेवलेंथ, जिसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, लैम्डा। इस सिंबल का क्या नाम है, lambda. It is defined as the distance between any two neighbouring crest और ट्रो। अब आपको ये समझना पड़ेगा कि ये क्रेस्ट और ट्रो क्या है। पहले मेरे पास एक डायग्राम है, वेव्स का डायग्राम ऐसे ही होता है, इतना तो आपको पता ही है। देखिए कोई भी आप वेव के एक हिस्से को बात करें, आप मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक की पार्ट करते हैं, तो इसके ये जो टॉप वाली पार्ट है, मैक्सिमम पार्ट, इसको हम बोलते हैं क्रेस्ट। आप यहाँ भी देख लें, इसके मैक्सिमम हाइट यहाँ पे है, यानी कि ये भी क्रेस्ट। ऐसे ये कंप्लीट होता है तो यहाँ पे मिलता है क्रेस्ट। ये तो हुआ क्रेस्ट। अब ट्रो क्या है, ये भी बहुत सिंपल है। क्रेस्ट हमारा मैक्सिमम हाइट होता है, हाँ, ट्रो क्या हो जाएगा उसका मिनिमम। तो ये देखिए, ये जब यहाँ पे नीचे वाला देखेंगे आप, तो ये जो एकदम नीचे पाया जाएगा that will be showing as trough, इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रो। ये वैसे ये भी क्या होगा, ट्रो। तब वेवलेंथ क्या है, क्रेस्ट और ट्रो तो समझ में आ गया। वेवलेंथ कोई भी दो क्रेस्ट जो कि एक दूसरे के पास पास होने चाहिए, नेबरिंग होने चाहिए, या कोई भी दो ट्रो जो कि एक दूसरे के पास पास हों यानी नेबर्स हों, उनके बीच का गैप होता है लैम्डा, यानी कि वेवलेंथ। एक सेकेंड प्लीज, सॉरी। देखिए हम लोग क्या डिस्कस कर रहे थे, we were discussing crest and trough. हमने ये देख लिया था कि किसी भी दो क्रेस्ट या किसी भी दो ट्रो जो कि एक दूसरे के नेबर्स होंगे, उसके बीच का जो गैप होता है ना, उसी को हम बोलते हैं वेवलेंथ। अब मान लीजिए मेरे पास एक ये क्रेस्ट है और ये दूसरा क्रेस्ट है, है ना, तो ये जो दोनों क्रेस्ट है इसके बीच में जो गैप है, है ना, गैप इतना सारा, ये जो गैप है उसी गैप को वेवलेंथ बोलते हैं। क्या ये जरूरी है कि हमेशा इसी को कहें? बिल्कुल नहीं। आप देख लीजिए, ये एक ट्रो है, ये एक ट्रो है, आप इन दोनों ट्रो के बीच का गैप अगर निकाल लें तो वो भी इस गैप के इक्वल ही आएगा और उसकी भी वेवलेंथ ही कही जाती है, उसको भी वेवलेंथ का ही नाम दिया जाता है। ऐसे ही अगर आप इसको कंप्लीट करें तो ये इसका क्रेस्ट बनेगा, तो ये क्रेस्ट और ये क्रेस्ट के बीच का जो गैप होगा वो उसको भी हम वेवलेंथ कह सकते हैं। बहुत सिंपल है, लेकिन कंडीशन क्या है, आप ये क्रेस्ट और ये क्रेस्ट के बीच के लेंथ को वेवलेंथ नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि ये तो ज़्यादा हो गया ना गैप। हमने कहा था कि कोई भी दो पड़ोसी नेबर क्रेस्ट होने चाहिए या नेबर ट्रो होने चाहिए, या फिर अच्छा हमने ऐसा क्यों कहा, आपके माइंड में ये भी आ रहा होगा सर ऐसा ही क्यों, क्योंकि जब आप एक वेव की बात करते हैं, किसकी, एक वेव की, तो एक वेव कब कंप्लीट होगा, यहां से ये ऊपर का हाफ और ये नीचे का हाफ, हाफ हाफ मिलके वन होगा। अगर हम दोनों ऊपर की बात करें, ये हाफ ये हाफ मिलके क्या बनाएंगे, वन। इसमें ये एरिया इतना छोड़े हम, इधर ये एरिया इतना छोड़ दिए, तो ये कंप्लीट एक वेव होता है। ये गैप अगर आप यहाँ से यहाँ तक का देखेंगे तो एक वेव के लेंथ के इक्वल होगा, इसी को हम क्या बोलते हैं, वेव लेंथ। क्लियर है? चलिए फिलहाल आपको इतना ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। वेवलेंथ को किससे रिप्रेजेंट करते हैं हम, लैम्डा से। अब सिंपल सी बात है, नाम से पता चला वेव लेंथ, लेंथ है तो ऐसा यूनिट क्या होगी, मीटर ही होगी।
लेकिन हमारा जो वेवलेंथ की वैल्यू होती है वो इन जनरल कभी भी मीटर में हमें देखने को नहीं मिलती। क्यों? क्योंकि इतनी छोटी होती है ना, मीटर में होता तो हमें दिखाई भी पड़ सकती थी, बहुत छोटी वैल्यू होती है। तो हम इसको किस में देखते हैं? एंगस्ट्रॉम, नैनोमीटर या पिकोमीटर। बहुत रेयर केस में आपको पिकोमीटर दिया जाता है, ज़्यादातर एंगस्ट्रॉम और नैनोमीटर में दिया जाता है। वैसे इससे पहले तो हम आपको इसका रिलेशन बता ही चुके हैं, बट फिर भी जो लोग अभी चैप्टर 1 पूरा नहीं देखे होंगे उनके लिए ये छोटा सा डिटेल्स दिया गया जिनको ध्यान रखना होगा। 1 एंगस्ट्रॉम की वैल्यू क्या होती है? 10 to the power -10 metre की इक्वल होती है। वैल्यू बड़ा कौन होगा, एंगस्ट्रॉम या मीटर? जाहिर सी बात है मीटर। तो जब आप छोटे को बड़े में कन्वर्ट करते हैं तो डिवाइड करना होगा, यानी कि 10 to the power -10 metre से मल्टीप्लाई करना होगा। एक नैनोमीटर की अगर मीटर में बात करें, हाँ 10 to the power -9 metre. वहीं पे अगर हम एक पिकोमीटर की बात करें तो 10 to the power -12 metre. एक और इम्पोर्टेंट रिलेशन जो कि आपको याद रखना है, 1 नैनोमीटर की वैल्यू 10 एंगस्ट्रॉम की इक्वल होता है। आपसे कोई पूछ ले कि नैनोमीटर बड़ा है कि एंगस्ट्रॉम, तो आप कहेंगे नैनोमीटर बड़ा है। देखिए -9 का ऑर्डर है या -10 का ऑर्डर है, यानी कि नैनोमीटर क्या है, बड़ा है एंगस्ट्रॉम से। कितना? 1 टाइम, तो 10 के पावर 1 यानी कि 10। तो एक नैनोमीटर की वैल्यू कितना होती है? 10 एंगस्ट्रॉम के इक्वल होती है। बात क्लियर है, समझ में आ गई? आगे बढ़े, चलिए। अब वेवलेंथ, हमें एक्चुअली जो कलर विजिबल होते हैं they are VIBGYOR. हमें ये जो 7 कलर है सिर्फ यही विजिबल होते हैं। यानी कि देखिए ऐसे बहुत सारे कलर्स होंगे, ऐसा बहुत सारे कलर्स होंगे जो कि हमें दिखाई ही नहीं पड़ते। अच्छा, वो हमें क्यों नहीं दिखाई पड़ते? क्योंकि उनकी जो वेवलेंथ होती है वो या तो मेरी जो कैपेसिटी है वेवलेंथ से उससे ज़्यादा है, या फिर मेरी जो कैपेसिटी है उससे बहुत ज़्यादा कम है। आपको एक चीज़ पता है ना, साउंड में आपने ये चीज़ पढ़ रखा होगा, सीख रखा होगा कि एक हमारी फ्रीक्वेंसी की रेंज होती है, that is 20 hertz to 20 kilo hertz. अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये यही डेटा होता है, सही है। यानी कि अगर मुझे कोई भी साउंड जिसकी फ्रीक्वेंसी मुझे 20 हर्ट्ज है या 20 किलो हर्ट्ज के बीच में है तो मैं उसको सुन सकता हूँ, समझ सकता हूँ। जबकि अगर कोई साउंड है जिसकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से छोटी है, मान लीजिए 15 हर्ट्ज है, तो क्या हम उसको सुन पाते हैं? नहीं। अगर वो 20 किलो हर्ट्ज से बड़ी हो गई तो क्या सुन पाएंगे? नहीं सुन पाएंगे। In the same way lambda की कुछ वैल्यू फिक्स हैं। अगर लैम्डा की वैल्यू 400 नैनोमीटर से लेके 750 नैनोमीटर के बीच में लाई करती है। अगर कोई भी कलर या कोई भी वेव है जिसकी वेवलेंथ 400 नैनोमीटर से लेके 750 नैनोमीटर के बीच में है, तो उस केस में वो विजिबल होती है, यानी कि आप उसको देख पाते हैं, अदरवाइज आप उसको देख नहीं पाते हैं। तो वो कौन से कलर्स हैं जो आपको विजिबल होते हैं? They are VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. अगर आपसे कभी कोई पूछ ले कि इसमें सबसे मैक्सिमम वेवलेंथ किसकी होगी, तो वो लास्ट वाला यानी कि रेड है, और सबसे मिनिमम वेवलेंथ किसकी होगी, that is violet. Clear है? अब चलिए नेक्स्ट हमारा टर्म है फ्रीक्वेंसी। अब it can be defined as the number of waves passing through a point in 1 second. Wave ऐसे वेव मूव्स कर रही होंगी। अब हमसे जब फ्रीक्वेंसी पूछी जाती है तो एक्चुअली वो ये पूछ रहा है कि किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट से एक सेकेंड में कितने वेव्स पास किए। मान लेते हैं अगर 10 वेव्स पास किए तो उस केस में फ्रीक्वेंसी क्या होगी, 10 हर्ट्ज होगी। अगर एक सेकेंड में, ध्यान रहे एक पॉइंट से एक सेकेंड में 30 वेव्स पास होती हैं तो उस केस में तो ये फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, very simple, that is 30 hertz. Clear है? तो फ्रीक्वेंसी क्या है? It is the number of total waves passing through at a fixed point in a 1 second. Clear है? चलिए अब फ्रीक्वेंसी को हम किसे डिनोट करते हैं? We represent frequency with the symbol of nu. क्या बोलते हैं इसको? न्यू। हाँ, आपको वी की तरह दिखता है, बस थोड़ा सा इसको घुमा देते हैं, यानी कि वी को थोड़ा सा डिस्टॉर्ट करते हैं, that is nu. Clear है? चलिए आइए, अगर मैं वैक्यूम में EMR theory को लगाऊं, कौन सी? EMR, electromagnetic radiation, तो वहां से हमें एक छोटा सा रिलेशन मिलता है। क्या है वो? Nu is equal to C upon lambda. अब ये क्या बात हुई? आप देखिए न्यू क्या हमारा फ्रीक्वेंसी, सी क्या होता है? हाँ बहुत अच्छे, that is speed of light, जो कि वैक्यूम में कितनी होगी, 3 into 10 to the power 8 metre per second divided by lambda. Lambda क्या है? It is the wavelength. Wavelength क्या होता है? It is the distance between two neighbouring crest और टू नेबरिंग थ्रो। क्लियर है? तो आपको एक नया फॉर्मूला मिल गया और वो फॉर्मूला क्या है? Nu is equal to C upon lambda.
ये किसके लिए है? वैक्यूम के लिए। अगर आप वैक्यूम में नहीं हैं, वैसे हम तो वैक्यूम के साथ ही डील करते हैं, बट अगर मान लीजिए आप वैक्यूम केस में नहीं हैं तो उस केस में आप क्या लेंगे? तो आप उस केस में वैल्यू सी ना लिख के वहाँ पे क्या लिखेंगे? वेलोसिटी ऑफ वेव। क्या लिख देंगे? Velocity of wave. अब ये क्या मजाक है? एक्चुअली जो EMR हैं वैक्यूम में उनकी स्पीड स्पीड ऑफ लाइट के इक्वल होती है। कहाँ पे? वैक्यूम में वेव की जो स्पीड होती है वो स्पीड ऑफ लाइट के इक्वल होती है। तो हमने यहाँ पे वेव के जगह पे सी लिख दिया क्योंकि दोनों इक्वल हैं। लेकिन जैसा वैक्यूम से बाहर निकल जाएंगे, यानी कि कोई मीडियम आ गया, उस केस में जो वेव होगी उसकी स्पीड स्पीड ऑफ लाइट के इक्वल नहीं होती है। इसीलिए फिर हम वहाँ पे अगर ऐसा केस आता है, ऐसा केस आएगा नहीं, बट अगर ऐसा केस आ गया तो आप क्या लिखेंगे फिर? Nu is equal to velocity of wave divided by lambda. देखिए सब कुछ सेम है, बस डिफरेंस क्या है, यहाँ पर वेलोसिटी ऑफ वेव लिया गया है, यहाँ पर सी। यहाँ पे सी इसलिए लिया गया है क्योंकि वैक्यूम में वेव की वेलोसिटी लाइट की वेलोसिटी की एकदम सेम होती है, इक्वल होती है, इसलिए हमने यहाँ पर सी लिख दिया। क्लियर है? आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं यूनिट्स की। फ्रीक्वेंसी की एक यूनिट तो आपने सीख रखी है, that is hertz, और दूसरी यूनिट होती है second inverse. Actually frequency nu का एक फॉर्मूला और होता है, that is 1 upon time period. हाँ, 1 अपॉन टाइम पीरियड। अब देखिए 1 तो यूनिट लेस है, टाइम की यूनिट क्या होती है? सेकेंड। जब ये सेकेंड नीचे से ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा? Second inverse. तो देखिए फ्रीक्वेंसी की एक यूनिट हो गई सेकेंड इनवर्स, और दूसरी यूनिट क्या होती है? हर्ट्ज। क्लियर है? चलिए अब फ्रीक्वेंसी के कुछ नोट पॉइंट्स इसलिए लिखाए जा रहे हैं क्योंकि अगर आपको नहीं पता है तो पता होना चाहिए, क्योंकि आपके न्यूमेरिकल्स में इनका यूज किया जाएगा। 1 किलो हर्ट्ज का मतलब होता है 10 to the power 3 hertz, kilo का मतलब ही होता है 10 to the power 3। Clear है? तो 1 मेगा हर्ट्ज, मेगा का मतलब 10 to the power 6। 1 milli hertz, milli का मतलब 10 to the power -3। Clear है? ऐसे ही अगर आपसे पूछ लिया जाए 5 नैनो हर्ट्ज, तो आप क्या बोलेंगे? 5 इंटू नैनो का रिलेशन क्या होता है? 10 to the power -9 hertz. कर सकते हैं। चलिए, इसीलिए चैप्टर 1 में ये प्रीफिक्सेस हम आपको सिखाए थे। अभी समझ में आया क्यों? हाँ, चलिए नेक्स्ट नंबर है हमारा नेक्स्ट नंबर जो है that is third, and the topic का नाम भी है वेव नंबर। वेव नंबर, हाँ, वेव नंबर क्या होता है? एक्चुअली लोगों को क्या लगता है वेव नंबर जितने भी वेव्स पास हुई उनको काउंट कर लीजिए, बता दीजिए। नहीं, ऐसा नहीं होता। वेव नंबर ये बताता है कि 1 मीटर लेंथ में कितना, 1 मीटर की लेंथ में कितने नंबर ऑफ वेव्स होंगी। हाँ, वेव नंबर जो मिसकॉन्सेप्शन है बच्चों के माइंड में आता है वो ये है कि wave number is the total number of waves. गलत है। वेव नंबर क्या है? It is the number of waves present in 1 metre wavelength. 1 metre wavelength में कितने वेव्स हैं उसको हम बोलते हैं वेव नंबर। तो देखिए इसको हम किसे रिप्रेजेंट करते हैं? न्यू बार से। ये न्यू फ्रीक्वेंसी की था ना सिंबल, उसके ऊपर जब आप बार लगा देंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे? Wave number. It can be defined as the number of waves in 1 metre length. ध्यान रहे 1 मीटर लेंथ में। अगर आपने 1 मीटर बोलना छोड़ दिया या फिर छूट गया आपसे तो ये पूरा डेफिनेशन गलत। सही है, आगे बढ़े। चलिए अब देखिए वेव नंबर का अगर फॉर्मूला बात करें तो क्या होगा? 1 अपॉन लैम्डा। यानी कि एक्चुअली जो वेव नंबर है, आप ऐसे भी बोल सकते हैं wave number is the reciprocal of, spelling लिख लीजिएगा RECIPROCA, reciprocal of wavelength. यानी कि वेव नंबर 1 अपॉन लैम्डा के इक्वल होगा या फिर लैम्डा 1 अपॉन न्यू बार के इक्वल होगा, यानी कि वेव नंबर के इक्वल होगा। कोई दिक्कत नहीं है, कर सकते हैं। चलिए यूनिट बताइए क्या होगी? 1 यूनिट लेस है, ये मीटर होता है, ये मीटर नीचे से ऊपर जाएगा क्या बनेगा? मीटर इनवर्स, यानी कि यूनिट क्या हो जाएगी? Metre inverse. अब मान लीजिए मेरे पास कुछ छोटी छोटी चीज़ें दी गई हैं। अगर लैम्डा की वैल्यू 10⁻³ मीटर है, अगर लैम्डा की वैल्यू कितना है 10⁻³ मीटर, और हमसे क्या पूछा जा रहा है बताइए वेव नंबर कितने आएंगे? तो आपको पता है वेव नंबर का फॉर्मूला क्या होता है? 1 अपॉन लैम्डा, यानी कि 1 अपॉन लैम्डा की जगह पे क्या लिखेंगे? 10⁻³। ये वैल्यू जब ऊपर जाएगी तो क्या हो जाएगी? +3, 10⁻³ यानी कि 1000 आएगा। इसका मतलब आप क्या समझ सकते हैं? इसका मतलब आप कह सकते हैं कि इस केस में 1 मीटर लेंथ में 1000 वेव्स होंगी। कितनी होंगी? 1000 वेव्स, वो भी कहाँ? सिर्फ 1 मीटर के लेंथ में। बात समझ में आई मेरी? चलिए इसको आप चाहें तो एक और तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं, करना नहीं है, हम आपके लिए कर रहे हैं कि अगर आपको वो क्लैरिटी नहीं मिली है तो आपको यहाँ से क्लैरिटी मिल जाएगी। अगर लैम्डा की वैल्यू मान लीजिए 10⁻³ मीटर दिया है, यानी कि दो क्रेस्ट के बीच का गैप दिया है। लैम्डा क्या है? वेवलेंथ। वेवलेंथ क्या होता है? कोई भी दो क्रेस्ट जो कि दूसरे के पास हो उनके बीच का गैप, या कोई भी दो ट्रो। अब इसका ट्रो तो बना ही नहीं था इसलिए हमने ट्रो को नहीं लिया है। ये कितना है? 10⁻³ मीटर। अब देखिए हमने अभी बताया था आपको कि यहाँ से लेके यहाँ तक अगर नंबर ऑफ वेव्स कोई पूछे तो बताइए कितने होंगे? 1। एक वेव की वेवलेंथ होती है। तो चलिए हमें एक चीज़ पता चल गया कि 10⁻³ मीटर में एक वेव होता है, लेकिन वेव नंबर कब डिफाइन होता है? जब एक मीटर में कितने वेव्स हों। तो हमने क्या किया, एक मीटर के लिए निकाल लिया, 10⁻³ उधर ले जाकर डिवाइड करेंगे तो अपॉन में आ जाएगा, फिर ये नीचे से ऊपर जाएगा, यानी कि 10³ वेव्स जो कि 1000 वेव्स के ही इक्वल आएगी। तो आपको ऐसे नहीं करना है, बस आप तो nu is equal to 1 upon lambda का formula, sorry nu bar is equal to 1 upon lambda का फॉर्मूला लगाएंगे और कैलकुलेट कर देंगे। आपको इतना ज़्यादा लिख के एक्सप्लेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये तो हम बस आपको दिखाना चाहते थे कि जो आप सुन रहे हैं वही सही है। देखिए ये सिंपल सा है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं एम्पलीट्यूड की। एम्पलीट्यूड क्या होता है? देखिए, it is the height of a crest और a depth of a trough of a wave. It is denoted by the letter A. Diagram तो है ही नहीं, चलो डायग्राम हम बना देते हैं। मान लीजिए ये कोई भी वेव्स है, चाहे इलेक्ट्रिकल मान लीजिए, मैग्नेटिक मान लीजिए, कोई भी, ठीक है। तो ये इसकी क्रेस्ट होगी। अब ध्यान से देखिए, ये यहाँ से कुछ हाइट पे होगा क्या? हाँ, इस एक्सिस से ये जो गैप बन रहा है, ये जो हाइट बन रही है, इसी हाइट को हम एम्पलीट्यूड बोलते हैं। यही चीज़ आपको ट्रो के लिए भी डिफाइन है। यहाँ से ये ट्रो है, इसके बीच का जो गैप है इसको भी आप एम्पलीट्यूड ही बोलते हैं, और दोनों की वैल्यू सेम आती है। यानी कि जब आप वेव बना रहे हो तो आप हमेशा ऐसा बनाते हैं ना, फ्री हैंड बनाते हो तो आप इसी का ध्यान पता नहीं देते भी हैं या नहीं कि ये जितनी हाइट है उतनी हाइट नीचे है या नहीं, पता नहीं देते भी होंगे और नहीं भी देते होंगे। अगर नहीं देते होंगे तो आज के बाद देना शुरू कर दें, क्योंकि एम्पलीट्यूड सेम होता है तो जितना गैप ऊपर उतना ही नीचे भी डेप्थ होना चाहिए। इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? कैपिटल लेटर ए से।
The amplitude of a wave determines the intensity of the radiation. हाँ, वो ये बताता है कि रेडिएशन कितनी अमाउंट में तेज हो रही है, फास्ट हो रही है, सॉरी तेज हो रही है या स्लो हो रही है। तेज और फास्ट तो एक ही होता है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। हाँ, ये अच्छा टॉपिक है, इससे आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो आइए हम इसको डिस्कस करते हैं क्या है ये। It is now well established that there are many types of electromagnetic radiations. हाँ, अब तक ये सब चीज़ें पता चली चुकी हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस कई टाइप की होती हैं, which differ from one another in wavelength, जिनका वेवलेंथ अलग अलग होता है। अभी हमने कहा था कि आपको विजिबल रेंज में 400 नैनोमीटर मिलती है से लेके 750 नैनोमीटर तक की मिलती है। बहुत सारे ऐसे EMR है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है जिनकी वेवलेंथ 750 भी से भी काफ़ी बड़ी है। बहुत सारे ऐसे भी रेडिएशंस हैं जिनकी वेवलेंथ की वैल्यू 400 से भी छोटी होती है, जो कि हमें बिल्कुल विजिबल नहीं होते। तो क्या किया गया, तो मैक्सवेल तो बहुत अच्छे इंसान थे, हाँ काफ़ी पढ़े लिखे साइंटिस्ट थे, तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, इन सबको एक साथ क्या बोल दो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम बोल दो। हाँ, यानी कि जितने भी हैं, चाहे वो विजिबल हो या विजिबल ना हो, सबको एक साथ क्या ग्रुप में हम क्या बोलेंगे उसको, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। तो देखिए, these constitute electromagnetic spectrum, और ये जो भी वेवलेंथ है, चाहे वो विजिबल हो या ना हो, सबका एक ग्रुप बना दिए और बोले इस पूरे ग्रुप को हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस की वजह से हुई हैं। चलिए, आपके लिए एक डायग्राम है, उम्मीद है विजिबल तो होना ही चाहिए। देखिए, ये है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का छोटा सा ढांचा, यानी कि यहाँ से आपको थोड़ी सी आइडिया लग जाएगी कि किस वेवलेंथ वाले रेज को हम क्या नाम देते हैं। आपने आए दिन सुना होगा alpha rays, gamma rays, beta rays, cosmic rays, X rays, infra rays, ultraviolet rays. अगर आपने नहीं सुना है तो अभी सुन लीजिए, अगर आपने सुना है तो फिर आज उनको हम देख भी लेते हैं कि उनकी क्या डिफरेंसेस होती हैं। तो देखिए, ये जो लेंथ है, this is the order of increasing wavelength, यानी कि जब आप ऐसे जाएंगे तो आपका वेवलेंथ बढ़ रहा होगा। तो बताइए वेवलेंथ कौन दिखा रहा है, ऊपर वाला या नीचे वाला? जाहिर सी बात है नीचे वाला। This is showing lambda and this is showing decrease in frequency. हाँ, लैम्डा, अभी आपने एक चीज देखी होगी ना, nu is equal to c upon lambda.
पीछे हमने देखा है। अब बताइए न्यू और लैम्डा एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि इन्वर्सली? जाहिर सी बात है, एक ऊपर एक नीचे, यानी कि इन्वर्सली। जैसे जैसे लैम्डा की वैल्यू बढ़ेगी फ्रीक्वेंसी की वैल्यू वैसे वैसे घट जाएगी। तो देखिए इधर चलने पे लैम्डा तो बढ़ रहा है, लेकिन इधर चलने पे फ्रीक्वेंसी यानी कि न्यू की वैल्यू क्या हो रही है, घट रही है। तो देखिए सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी होती है, कॉस्मिक रेज की। किसकी होती है? कॉस्मिक रेज की। अगर आपसे कभी कोई पूछ ले which rays have the maximum frequency, that is cosmic rays. इस सवाल ऐसे भी पूछा जा सकता है कि किस रेज की वेवलेंथ सबसे कम होती है। हाँ, क्योंकि फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा थी तो उसकी वेवलेंथ सबसे कम होगी। Again the answer is cosmic rays. देखिए कॉस्मिक रेज का जो फ्रीक्वेंसी है वो किसके ऑर्डर का है, 10 to the power 24 hertz. जबकि वेवलेंथ की अगर बात करें तो that is 10 to the power -16 के इक्वल है। सही है, बात समझ में आ गई। चलिए कॉस्मिक रेज के बाद कौन सी रेज आती है, गामा रेज। आपको सब बैठ कर रटना नहीं है, आप दो बार तीन बार इसको देखेंगे समझेंगे, अपने आप ही आपको याद हो जाएंगे। अब ऐसा नहीं कि एक दिन लेके बैठ के लगे रटने इसको, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। पहले कॉस्मिक रेज, फिर गामा रेज, फिर एक्स रेज, फिर अल्ट्रावायलेट रेज और फिर इंफ्रा रेज। लेकिन ये बीच में क्या बनाया गया, डॉट डॉट। यस, आपने ये चीज कभी सुना है ना, जो सन से लाइट आती है सन रेज, वो दो टाइप की होती है, ultraviolet and infrared. Ultraviolet rays and infrared rays, वो ही रेज की बात हो रही है। ये देखिए अल्ट्रावायलेट और इंफ्रारेड के बीच में हमारी जो एक रेंज लाई करती है, उस रेंज को हम कितना बोलते हैं, अभी बताया थे ना, हाँ बताइए कितना था, 400 नैनोमीटर से लेके कितना, वेरी गुड, 750 नैनोमीटर तक के रेंज में। यानी कि ऐसी रेंज जिनकी वेवलेंथ क्या हो, 400 नैनोमीटर हो या इससे बड़ी हो, 750 नैनोमीटर हो या इससे छोटी हो, वो सारी रेंज हमें विजिबल होती है, हमें दिखाई पड़ती हैं, और उन्हीं का कलर भी होता है, they are VIBGYOR. बाकी और भी बहुत सारी रेज हैं जो कि हमें कभी दिखाई नहीं पड़ती। रीजन, वो मेरी जो कैपेसिटी है मिनिमम 400 नैनोमीटर उससे कम है, या जो मेरी कैपेसिटी है मैक्सिमम 750 नैनोमीटर उससे क्या है, ज़्यादा होती है। तो देखिए अल्ट्रावायलेट रेज की जो वेवलेंथ होती है वो क्या होगी, हमारी कैपेसिटी वाली वेवलेंथ से कम होती है, जबकि इंफ्रारेड की वेवलेंथ हमारी कैपेसिटी वाली रेंज से क्या होगी, ज़्यादा होगी।
चलिए नेक्स्ट देखें, उसके बाद कौन आता है? इंफ्रारेड, फिर माइक्रोवेव, फिर एफएम, फिर एएम, जिसको हम रेडियो वेव्स बोलते हैं। हाँ, रेडियो क्या आती है ना हमारी वेव्स, कैसे पता चलता है? रेडियो उसको एंटीना से कनेक्ट कराते हैं, एंटीना से सिग्नल पकड़ता है, वो सब वैल्यू किस में आती है? हाँ, they all are get transmitted in the form of waves. अभी आपको लोड नहीं लेना है ये सब कुछ, जब आप आगे हायर क्लासेस में पढ़ेंगे तो वहाँ सिखाया जाता है। फिर उसके बाद है लॉन्ग रेडियो वेव्स, ये ऑर्डर है, यानी कि सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी कॉस्मिक रेज, सबसे कम फ्रीक्वेंसी लॉन्ग रेडियो वेव्स या रेडियो वेव्स कह सकते हैं। सबसे कम वेवलेंथ वाली रेज कॉस्मिक रेज और सबसे ज़्यादा वेवलेंथ वाली rays that is radio waves. अब हम अपने विजिबल रेंज की बात करते हैं, जो मेरे काम का है, जिसको हमें सबसे ज़्यादा टाइम देना है। और ये चीज़ आप कोशिश करेंगे, आप दो बार तीन बार देखें तो अपने आप को याद भी हो जाएगा, नहीं होता है तो भी एक दो बार एक्स्ट्रा देख लें ताकि याद हो जाए। हाँ, ये हमारे काम का है, विजिबल रेंज हमारे काम का है। कई बार आपको वेवलेंथ निकाल के कह देगा कलर बताइए, तो वेवलेंथ तो आप निकाल लेंगे, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि किस वेवलेंथ के लिए कौन सी कलर डिफाइंड होती है। तो देखिए, आप देख रहे होंगे कि सर आपने तो 400 कहा था, यहाँ पे 4000 है। हाँ, ये इसलिए है, हमने आपको एक चीज़ और भी बताई थी अभी, 1 नैनोमीटर की वैल्यू क्या होती है? 10 एंगस्ट्रॉम के इक्वल होती है। तो अब बताइए 400 नैनोमीटर की वैल्यू क्या होगी? वेरी सिंपल, 4000 एंगस्ट्रॉम हो जाएगी। वैसे ही 750 नैनोमीटर की वैल्यू क्या हो जाएगी? That will be 7500 angstrom हो जाएगा क्या? तो ये वैल्यू किसमें दी गई है? एंगस्ट्रॉम में। हो सकता है ये पार्ट आपको विजिबल ना हो, तो ये एंगस्ट्रॉम है। अगर आप नैनोमीटर में लिखे तो ये 400 नैनोमीटर है and this one is 750 nanometre. तो देखिए सबसे कम वेवलेंथ किसकी है विजिबल रीजन में? वायलेट की। ध्यान रहे विजिबल रीजन में बात हो रही है। और सबसे ज़्यादा किसकी है? रेड की। ये चीज़ हमने नोट पॉइंट में आपको लिखवाया भी था ना, हाँ, कि रेड की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगी और वायलेट की वेवलेंथ सबसे कम होगी। कब वेवलेंथ, ये कब कंपेरिजन किया जा रहा है? इन the visible range. यानी कि ऐसी बहुत सारे रेडिएशंस हैं जिनकी वेवलेंथ की वैल्यू इस रेंज में लाई करती है। अगर वो इस रेंज में लाई करते हैं तो उस केस में वो तो हमें विजिबल हो जाएंगे, अदरवाइज वो हमें विजिबल नहीं होते। एक छोटा सा और टेबल दिया है, आप उसे भी देख ले। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की यूजेस कुछ दी गई हैं, बस एक बार दो बार देख लीजिएगा, कभी कभार आपसे पूछ लिया जाता है। गामा रेज, गामा रेज का यूज कहाँ किया जाता है? कैंसर के ट्रीटमेंट में। दूसरा एक्स रेज, ये तो सबको पता है, हाँ, जब हमारी हड्डियाँ टूट जाती हैं या क्रैक कर जाती हैं तो हम जाते हैं ना एक्सरे कराने, हाँ, हम चेक कराने जाते हैं कि हमारे बॉडी के अंदर जो बोन्स हैं वो अपने सही जगह पे है या नहीं है। फिर अल्ट्रावायलेट रेज, ये कहाँ यूज किया जाता है? जर्मीसिडल लैंप्स, ऐसे बहुत सारे लैंप्स बनाई जा रही हैं अभी अंडर कंस्ट्रक्शन हैं, जो कि जर्म्स को मारने का काम करती हैं, वहाँ पे हम अल्ट्रावायलेट रेज का यूज करते हैं। नेक्स्ट है विजिबल रीजन, ये तो चीज़ों को इल्यूमिनेट करने में, ग्लो करने में हेल्प करती है, जिससे हम देख पाते हैं। हाँ, नेक्स्ट है infrared, that is used for heating. Microwave, हाँ माइक्रोवेव ओवन घर पे यूज होता है ना कुकिंग के लिए, कुकिंग या रडार, रडार में भी यूज किया जाता है इसको। नेक्स्ट है रेडियो फ्रीक्वेंसी, ये तो सबको पता है, सिग्नल ट्रांसमिट करने के लिए, न्यूज पहुंचाने के लिए। तो ये कुछ एप्लीकेशंस थे, ये उनके वेवलेंथ्स के भी ऑर्डर दिए हुए हैं और ये फ्रीक्वेंसी का। उम्मीद है आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम पूरी तरह से क्लियर हो गया, हो गया ना। चलिए अब हम क्या डिस्कस करेंगे, अब हम प्रैक्टिस करेंगे। This is the time for the practice questions, so let's get started. चलिए मेरे पास पहला क्वेश्चन है, if the frequency nu is given 900 kilohertz, बहुत अच्छा, nu is given 900 kilohertz, तो बताइए हम पहले इसे क्या बनाएंगे, हर्ट्ज में बना लेंगे। तो 900 किलो का मतलब कितना, 10 to the power 3 hertz. इसको हम और सॉल्व कर लें तो क्या बन जाएगा, 9 into 10 to the power 5 hertz. ये तो बनाना आप सीख ही गए होंगे। चलिए नेक्स्ट हमारा, calculate the wavelength and also comment on the part of the electromagnetic spectrum does it belong to. हमें सिंपल सा क्या करना है, इसका वेवलेंथ निकालना है। तो ठीक है, ये न्यू है, न्यू बार क्यों लिखा हुआ है, न्यू। देखिए न्यू का फॉर्मूला क्या होता है, सी अपॉन लैम्डा। सी की value 3 into 10 to the power 8 metre per second upon frequency की value 9 into 10 to the power 5। 3 से डिवाइड करिए 3 टाइम्स में, ये ऊपर जाएगा माइनस हो जाएगा, यानी कि आपको मिलेगा 1/3 into 10 to the power 3। इसको सॉल्व करेंगे ये बन जाएगा क्या, 0.33, हाँ 3 बार आ जाएगा, तो आप 0.33 लिख के 10 टू the power 3 लिख दें। अगर आप इसको साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करें तो डेसिमल को यहाँ शिफ्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, 3.33 into 10 to the power कितना है, 3 था ना, अब ये 2 हो जाएगा, यानी कि लगभग कितना मिलेगा आपको 333, हाँ 333 के आसपास आपको देखने को मिल सकता है। क्लियर है? तो आइए चलिए, ये आ गया आपका 333.33 मीटर। अब हमसे ये पूछा है कि बताइए ये किस ऑर्डर में बिलोंग करता है, तो ये है radio wavelength, this belongs to radio waves. आप कैसे पता, अभी आप देख लीजिए ये लगभग 300 के आसपास है ना। अगर हम इसको अच्छे से अरेंज करके लिखें तो क्या लिख सकते हैं, 3 into 10 to the power 2, 3.33 लिखना पड़ेगा इधर, 10 टू the power 2 का ऑर्डर देखना है हमें। तो देखिए वेवलेंथ चेक करना ना, ये हमारा इंफ्रारेड का रीजन, ओके इंफ्रारेड कहाँ गया, नीचे है ना, ठीक है। तो ये क्या दिया, 10 to the power -4, ये गड़बड़ दिया। ये देखिए रेडियो फ्रीक्वेंसी से मैच कर रहा है, ये 10 टू the power 2 का ऑर्डर किस में है, रेडियो की फ्रीक्वेंसी से मैच कर रहा है। तो यहाँ देखिए ये भी रेडियो फ्रीक्वेंसी है ना, हाँ ठीक तो है, रेडियो वेव के ऑर्डर से मैच कर रहा है। क्लियर है? तो बस ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे, आपको करने आना चाहिए, कर सकते हैं। चलिए आइए नेक्स्ट बात करते हैं। अब हमसे क्या करना है, calculate the range of frequency for the wavelength range from 5000 angstrom to 6000 angstrom. ठीक है, अब हमें क्या करना है, फ्रीक्वेंसी की एक रेंज बनानी है। क्या करनी है, फ्रीक्वेंसी की एक रेंज ही बना के दिखानी है हमें। तो चलिए हमें वेवलेंथ लैम्डा 1 की वैल्यू कितना दिया है, 5000 एंगस्ट्रॉम। इसको कन्वर्ट करेंगे तो देखिए क्या बन जाएगा, 5000 into 10 to the power -10 metre बनेगा ना। वैसे ही लैम्डा 2 की वैल्यू दिया है 6000 एंगस्ट्रॉम, इसको कन्वर्ट करेंगे तो ये बन जाएगा 6000 into 10 to the power -10 metre.
अब क्या करिए, इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लीजिए। ये बन जाएगा 5 into 10 to the power 3 minus 7 metre, और ये बन जाएगा 6 into 10 to the power minus 7 metre. अब हम यहाँ से क्या निकालेंगे, न्यू वन। सो देखिए न्यू वन क्या होगा, c upon lambda one. Nu का फॉर्मूला होता है ना सी अपॉन लैम्डा, तो न्यू वन का फॉर्मूला हो जाएगा सी अपॉन लैम्डा वन। देखिए c is 3 into 10 to the power 8 upon lambda 1 is 5 into 10 to the power minus 7। 3 upon 5 की वैल्यू सॉल्व करेंगे तो 0.6 होगा। अब ये जो -7 है ऊपर जाएगा तो +7 हो जाएगा, +8 पहले से ही था, यानी कि ये कितना हो गया 10 टू the power 15 बन जाएगा हर्ट्ज। ऐसे ही इसको सॉल्व करेंगे, nu 2 is equal to c upon lambda 2, ये हो जाएगा 3 into 10 to the power 8, ये 108 नहीं है ना, 10 टू the power 8 है, अपॉन वेवलेंथ कितना है 6 into 10 to the power minus 7। इससे इसको डिवाइड करिए तो ये 2 बार में हो जाएगा, 1 अपॉन 2 की वैल्यू सॉल्व करेंगे तो ये 0.5 आएगा, इंटू ये -7 ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा +7 और 8 15, यानी कि 10 टू the power 15 hertz ये भी आ गया। अच्छा ये 0.6 है ना, इन सबको आप क्या बना लीजिए, हाँ इन सबको हम लोग साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट कर देते हैं। उसके लिए हमें इसको 6 बनाना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा 6 into 10 to the power 14 hertz, और ये हो जाएगा 5 into 10 to the power 14 hertz. क्योंकि हमें रेंज निकालना है तो हम रेंज लिख लेंगे, रेंज 5 into 10 to the power 14 hertz से लेके कितना होगा 6 into 10 to the power 14 hertz. कुछ नहीं करना था, वो आपको दो अलग अलग वेवलेंथ दे दिया था और बोला था कि इस रेंज के वेवलेंथ के लिए रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी क्या होगी। बहुत सिंपल है, आप दोनों अलग अलग वेवलेंथ के लिए अलग अलग फ्रीक्वेंसी निकाल लीजिए और उनको एक साथ लिख दीजिए, आपका रेंज मिल जाएगा। कर सकते हैं? तो आइए चलिए आंसर चेक कर लेते हैं। आंसर यहाँ नहीं है, देखिए यही answer, range is 5 into 10 to the power 14 hertz to 6 into 10 to the power 14 hertz. कर सकते हैं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास, इसको आप वीडियो को पॉज करके एक बार फिर से ट्राई करें, फिर हम डिस्कस करते हैं।
कर लिया आपने, स्टार्ट करें। देखिए कैलकुलेट वेव नंबर, हमें वेव नंबर निकालना है, फ्रीक्वेंसी निकालना है। हाँ, वेवलेंथ हमें दिया है कितना, 400 नैनोमीटर। तो बस करना क्या है, बस फटाफट सॉल्व कर दीजिए। हमें वेव नंबर निकालना है। वेव नंबर का फॉर्मूला बताइए क्या होता है, 1 अपॉन लैम्डा, 1 अपॉन, अच्छा लैम्डा की वैल्यू दिया है, देखिए कितना दिया है, 400 नैनोमीटर, 400 नैनोमीटर, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, 400 इंटू नैनो का मतलब 10 to the power -9 metre. इसको सॉल्व करेंगे देखिए 4 into 10 to the power -7 metre बनेगा, बनेगा ना, ठीक है। तो देखिए यहाँ आ जाएगा 1/4 into 10 to the power -7। 1/4 की वैल्यू सॉल्व करेंगे तो देखिए 0.25 मिलता है, आप करके देख लीजिएगा। 10 to the power -7 नीचे से ऊपर जाएगा तो 10 to the power +7 बन जाएगा, बनेगा ना। अब इसको साइंटिफिक नोटेशन बनाने के लिए हमें इसको 2.5 लिखना पड़ेगा, और क्योंकि हमारा डेसिमल राइट साइड शिफ्ट हो रहा है तो पावर क्या होगा, डिक्रीज करेगा, तो 7 से क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। अब बताइए wave number 1 upon lambda, lambda की यूनिट क्या होती है, मीटर। तो बताइए वेव नंबर की unit, very good, metre inverse. ये आ गया आंसर। ये तो रहा फर्स्ट पार्ट, देखिए ये है ना फर्स्ट पार्ट, हाँ दिख रहा होगा अब, 2.5 into 10 to the power 6 metre inverse. इसमें एक पार्ट और हमें कैलकुलेट करना है, क्या है वो, that is frequency. तो देखिए फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला बताइए क्या होगा, nu equal to C upon lambda. तो सी की वैल्यू 3 into 10 to the power 8 और लैम्डा की वैल्यू बोलिए क्या लिखें, 400 या 4 into 10 to the power -7। हाँ 4 into 10 to the power -7। क्यों ऐसा लिखा हमने, क्योंकि हमें तो यहाँ पे ऐसा यूनिट यानी मीटर में रखना था ना। तो 3/4 की वैल्यू जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगी 0.75 इंटू, ये देखिए -7 ऊपर जाएगा +7 +8 पहले से था यानी कि +15 हर्ट्ज। ये आंसर आपका नहीं होगा, आंसर तो सही है, तरीका गलत है, साइंटिफिक नोटेशन के हिसाब से सही नहीं है ना। ये डेसिमल कहाँ होना चाहिए, यहाँ पर, यानी हम इसको क्या लिखेंगे 7.5 इंटू, फिर डेसिमल में राइट साइड शिफ्ट हुआ तो पावर डिक्रीज हो जाएगा, 15 से क्या हो गया ये 14 हो जाएगा, यानी कि आंसर आ जाएगा 7.5 into 10 to the power 14 hertz. क्या हुआ, एक मिनट, आंसर तो सही है, एक बार टाइम देख ले कितना टाइम बचा है। ओके, टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया, 57 मिनट्स हो गए हैं। तो अब आप होमवर्क करेंगे। नेक्स्ट पार्ट हम इसका, अभी ये फिनिश नहीं हुआ है, इसका नेक्स्ट पार्ट हम कब डिस्कस करेंगे, अगले वीडियो में। तो ये होमवर्क के स्क्रीनशॉट आप चाहें तो ले लें, या फिर पीडीएफ आपको मिल गया होगा तो आप पीडीएफ से सॉल्व करेंगे। आंसर्स आपको तीनों यहाँ पे दिए गए हैं, कर सकते हैं। चलिए, पार्टिकल नेचर जो भी है, प्लैंक्स क्वांटम थियोरी, उसको हम नेक्स्ट क्लास डिस्कस करेंगे। टिल that आप ये सारे होमवर्क करेंगे और आंसर्स को मैच कर लेंगे। Thank you so much.